नेशनल आईएमए और स्टेट आईएमए के आह्वान पर पूरे भारत में mixopathy के खिलाफ एक जंग का ऐलान किया जा रहा है। इसके तहत डॉक्टरों द्वारा एक फरवरी से पंद्रह फरवरी तक भिन्न भिन्न प्रकार के आंदोलन किए जाएंगे, जिसमें नौ फरवरी को जगह जगह पर candel march का आयोजन किया जाएगा। साथ ही छह और सात फरवरी को delhi chalo का आयोजन भी है। वहीं Delhi IMA Head Quarters पर डॉक्टर भूख हड़ताल करेंगे। इसके अलावा पूरे भारत में कई जगहों पर दो घंटे ओपीडी बंद करने का भी निर्देश है। इस मामले में डॉक्टर सुरेश अरोड़ा और डॉक्टर पुनीता हसीजा ने बताया कि ऐसा इसलिए किया जा रहा है क्योंकि नवंबर में भारत सरकार ने एक नई पॉलिसी बनाई है, जिसके तहत आयुर्वेद के डॉक्टरों को डिग्री देकर भिन्न भिन्न प्रकार की surgery करने की अनुमति प्रदान की जाएगी। वहीं इस मामले में डॉक्टर करण पुनिया का कहना है कि हमारा यह मानना है कि इस प्रकार की अनुमति देने से मरीजों को नुकसान होने की संभावना है, क्योंकि allopathy में जो डॉक्टर surgery करते हैं वह केवल डिग्री से नहीं बल्कि डिग्री के साथ साथ प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के काफ़ी लंबे अरसे के बाद होती है। हम यह भी बताना चाहेंगे कि आईएमए किसी पद्धति के खिलाफ नहीं है। साथ ही उन्होंने कहा कि आगे आने वाली जनरेशन के डॉक्टर और आम जनता के लिए यह स्थिति बहुत ही खराब होगी।
मांग है जो गवर्नमेंट ने जो नवंबर में सी सी I am की कहने पे एक आयुर्वेदा डॉक्टर्स को surgery अलाउ कर दी है, उसके खिलाफ हमारी ये है कि हमने हम चाहते हैं कि आयुर्वेदा को हमारे साथ मिक्स ना करा जाए। आयुर्वेदा जो है एक हमारी जड़ी बूटी और पद्धतियों वाली जो है वो अपनी अच्छी तरह से हमारे देश में ये पद्धति चल रही है, तो लोग उसमें विश्वास भी करते हैं, तो उसको ख़त्म ना करें। हम तो एक उसके लिए हमारी है, प्लस हमारी मॉडर्न मेडिसिन के अंदर किसी भी पद्धति का अतिक्रमण हम नहीं चाहते हैं, क्योंकि उसके आने से प्रॉब्लम तो लोगों को होने वाली है। जो लोग हैं वो उनको समझ ही नहीं आएगा कि हम आयुर्वेदिक surgeon हैं कि मॉडर्न मेडिसिन के surgeon हैं, क्योंकि उनको डिग्री में भी वो एम एस लिखने वाले हैं, M S I, M S E N T, M S surgery, और उनको ऐसी ऐसी surgery से अलाउ कर दिया। आप वो लिस्ट पढ़ेंगे ना, आप खुद हैरान हो जाएंगे कि आपने faridabad में उस उस surgery के दो चार डॉक्टर ही देखे होंगे अभी तक इतने पैंतीस सालों में। जब हमारे यहाँ पे नहीं आ सकते इतने, मतलब क्योंकि इसमें बहुत मेहनत लगती है और बहुत करेज चाहिए और आपको बहुत हाथ की सफाई चाहिए इसको करने के लिए, तो ये दो साल में उन डॉक्टर्स को कैसे अपग्रेड कर देंगे।
देखिए, नुकसान के बारे में अभी डॉक्टर पुनीता हसीजा ने आपको बड़े विस्तार से बताया है। उस चीज़ को तो बार बार कहने का कोई वो नहीं, सभी को पता भी है। पहले भी सभी डॉक्टर्स ने, आईएमए ने भी, हम गवर्नमेंट डॉक्टर्स ने भी पहले भी रोष प्रकट किया है इस बारे में। हमने मेरा तो मेन एक यही कहना है सरकार से कि ठीक है, नो दो राय कि आयुर्वेद जो हमारी है एक बहुत पुरानी पद्धति है, allopathy भी I think उसी से निकली है।
लेकिन उसको आयुर्वेद ही रहने दीजिए ना, उसको खिचड़ी मत बनाइए। आयुर्वेद को प्योर आयुर्वेद अगर आप रहने दोगे तभी उसके अच्छे परिणाम आए। उसको अगर आप allopathy के साथ मिलके खिचड़ी बना देंगे तो वो आयुर्वेद जो एक अच्छा परिणाम देती थी वो भी नहीं दे पाएगी। देखिए, कुछ चीज़, कुछ बीमारियां ऐसी हैं, कुछ मेडिसिन ऐसी हैं आयुर्वेद में भी, नौ दो हो सकता है कुछ बीमारियों में वो हमारी allopathy से भी बहुत अच्छी, जो क्रोनिक डिजीज़ है उनमें वो हमारी उनसे भी अच्छी इफेक्टिव है। तो उसको उसी में रहने दीजिए, उसको हमारे साथ मिक्स ना करके।
वैसे तो डॉक्टर साहब ने सारा बता दिया, पर मेरा एक थोड़ा सा एक रिक्वेस्ट ये है भारत सरकार से कि कभी भी कोई भी नीति अगर मेडिकल प्रोफेशन के बारे में बनाई जाती है तो स्टेक होल्डर्स को ज़रूर कॉन्फिडेंस में लेना चाहिए। पिछले कुछ सालों से ऐसे देखा जा रहा है कि कोई भी अगर नीति मेडिकल प्रोफेशन के लिए बनाई जाती है तो उसमें स्टेक होल्डर्स को कॉन्फिडेंस में नहीं लिया जाता है। और इसमें भी ऐसा ही हुआ है कि शायद मोस्टली डॉक्टर्स से allopathy वालों से डिस्कस नहीं किया गया और ये नीति बना के हम पर थोप दी गई है। और इसका खामियाजा अब अगली जनरेशन को और जो आगे वाले जो आने वाले डॉक्टर्स हैं और सोसाइटी है उनको भुगतना पड़ेगा।